हे गाईज वेल्कम बैक टो माई यूट्यूब चैनल कार इंफोर्मेशन टाटा एच्वी एक्स टाटा एच्वी एक्स टाटा मोटर्स की सब कुम्पेक्ट माइक्रो एस्यूवी है बहुत सारे कस्टमर्स इस गाड़ी को लेने के लिए बेसबरी सिंतजार कर रहे हैं लेकिन क्या आपको पता है कि टाटा एच्वी एक्स आपके लिए एक सही कार है क्या टाटा एच्वी एक्स आपका एक सही डिसीजन है So guys, वीडियो को लश्ट तत पूरा वोच करें क्योंकि आज कि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे टाटा एच्वी एक्स के पोजिटिव और नेगिटिव पोइंट्स और आपको बताएंगे कि आपको टाटा एच्वी एक्स लेनी चाहिए या नहीं So guys, वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए वीडियो को भीना स्किप किए पूरा वोच करें और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल कोन कर दे जिससे हमारे आने वाले लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके So guys, let's get started सबसे पहले बात करते हैं Tata HVX के positive points के बारे में इस गाड़ी का पहला positive point है इस गाड़ी की looks Tata HVX की looks Tata Motors की premium SUV Harrier Sales Pired है इसलिए इस गाड़ी की looks बहुत ज़्यदा premium और बहुत ज़्यदा attractive है इस गाड़ी की front door rear profile बहुत ज़्यदा sporty और बहुत ज़्यदा premium है अगर आप एक बहुत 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 सारे best in segment और बहुत सारे first in segment features मिलते है अगर आप इस गाड़ी की first in segment features जाना चाहते हैं तो description में दिये गए link पर जाकर उस वीडियो को भी देख सकते हैं अगर आप एक feature loaded car लेना चाहते हैं तो Tata HVX आपके लिए एक सही decision है सो गाइज अब बात करते हैं Tata HVX के third positive point की जो है इस गाड़ी की ground clearance सो गाइज अगर आप उबड खाबड रास्तों पर गाड़ी चलाना चलाते हैं तो Tata HVX आपके लिए एक सही कार है क्योंकि Tata HVX में हमें लगबग 200 mm की ground clearance मिलेगी जो की best है जिससे यह गाड़ी उबड खाबड रास्तों पर बड़ी ही असारी से चल जाती है सो गाइज अब बात करते हैं Tata HVX के fourth positive point की जो है safety Tata HVX Tata Motors का product है और Tata Motors की सभी गाड़ियां बहुत जाना safe है Tata Motors की सभी गाड़ियों की crash test पर यह गाड़ियां 4 या 5 star से ही score करती है So guys यह कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि Tata HVX की safety top notch होगी So guys अब बात करते हैं Tata HVX के negative points के बारे में वैसे तो Tata HVX में कोई भी negative point नहीं है लेकिन इस गाड़ी का एक ही negative point है वो है diesel engine अगर आपकी रनी जादा है और आप एक diesel car लेना चाहते हैं तो आपको Tata HVX avoid करनी पड़ेगी क्योंकि Tata HVX में हमें कोई भी diesel engine को option नहीं मिलता इस गाड़ी में हमें केवल petrol ही मिलता है सो गाइज अब बात करते हैं conclusion के बारे में सो गाइज अगर आप एक बहतरीन लुक्स वाली गाड़ी लेना चाहते हैं इसके features best हो इसके ground clearance बहतरीन हो इसके safety top notch हो सो गाइज आपको Tata HVX के साथ बिल्कुल जाना चाहिए और गाइज अगर आपकी running जादा है और आप एक डिजल कार लेना चाहते हैं तो आपको Tata HVX को overड ही करना पड़ेगा क्योंकि इस गाड़ी में हमें कोई भी diesel engine option नहीं मिलता सो गाइज अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है वीडियो को like करें और share करें और ऐसे ही बेतरी इन वीडियो से देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें आज किस वीडियो में इतना ही थैंक ट्यू